नमस्ते, मैं गर्वित रावत। तो पिछले कुछ पाठों में हमने देखा अंतरिक्ष विज्ञान में स्थानीयकरण के विषय को। इसमें हमने देखा कि उपग्रहों का स्थानीयकरण कैसे होता है, उनका स्थान निर्धारण कैसे होता है और कैसे वो हमारी सहायता करते हैं कि हम अपने धरती पे भी स्थान निर्धारण कर सकें। साथ-साथ हमने ये भी देखा कि कक्षाओं का निर्धारण किस प्रकार से होता है। अब अक्सर जरूरी ये होता है पता होना कि कक्षाओं का हमारे जो नक्शे हैं, दुनिया के नक्शे हैं, जो वर्ल्ड मैप्स हैं, वो किस प्रकार से दिखते हैं। कहने का मतलब ये है कि उपग्रह जो है वो कौन से स्थान के ऊपर चल रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हवाई जहाजों के पथ होते हैं जो हमारे नक्शों पे हम उतारते हैं। तो इस क्रिया को कहते हैं कक्षीय भू अनुपथन या ऑर्बिट ग्राउंड ट्रैकिंग। पर इस विषय में घुसने से पहले यह आवश्यक है कि हम अच्छे से समझ लें कि जो हमारे नक्शे हैं, जो हमारे वर्ल्ड मैप्स हैं, वो असल में क्या दिखाते हैं हमको और उनमें क्या-क्या पहलू हैं। तो वैसे तो सीधे-सीधे दिखते हैं जो हमारे नक्शे होते हैं, पर ये असल में हैं बहुत टेढ़े। सबसे पहले तो ये समझ लो कि दुनिया का कोई भी नक्शा आपको पूरा सच नहीं बता सकता। क्यों? क्योंकि पृथ्वी त्रिआयामी है, भू गोल है और उसे द्विआयामी कागज पे दर्शाना असंभव है पूरी सच्चाई के साथ। जैसे कि मान लो आपने एक फुटबॉल पे एक चित्र बनाया और फिर मैंने बोला कि अब उस फुटबॉल को काट के उसके अलग-अलग पीसेस चिपका के एक सपाट बोर्ड पे या जमीन पे उसको उसी चित्र को फिर से दर्शाओ। आप देखोगे कि ये करना असंभव है। अगर आपने कोई बिल्डिंग बनाया तो फिर अगर आपने अगर उसको द्विआयामी कागज पे काट काट के दर्शाया तो ऐसा लगेगा कि कोई ईंटों का ढेर है ये। तो मतलब ये हुआ कि जितने बार भी आपने कभी भी दुनिया का नक्शा देखा हो या वर्ल्ड मैप देखा हो, उसमें जरूर कोई ना कोई लोचा होगा, उसमें कुछ ना कुछ झूठ होगी। किसी भी प्रकार का द्विआयामी नक्शा जो एक त्रिआयामी भूगोल को दर्शाने का प्रयत्न कर रहा है। जिस नक्शे को हम अधिकतर देखते हैं और जो दुनिया भर में प्रचलित है, जो आपके स्कूल कॉलेज, जो आपके पिक्चरों में दिखते हैं, वो है मर्केटर प्रोजेक्शन। प्रोजेक्शन का मतलब होता है परछाई, बल्कि प्रोजेक्शन शब्द आता ही परछाई से है। मर्केटर नामक व्यक्ति ने इस प्रकार के नक्शों को सपोर्ट किया था, उन्होंने इनको प्रचलित किया था, इसलिए ये इनके नाम पे है। तो मर्केटर प्रोजेक्शन होता क्या है? तो अब मान लीजिए कि ये आपका भूगोल है, ठीक है। और इसके अंदर अब इसके ऊपर आपने पूरा चित्र बना दिया है कि धरती का पूरा नक्शा आपने इसके ऊपर बना दिया है। अब आप चाहते हो कि मैं किस तरह से इसको कागज के ऊपर दर्शाऊं, तो आप क्या करोगे, आपने इसके अंदर एक स्रोत रख दिया किसी आ, रोशनी का। तो मान लो बल्ब रख दिया और बल्ब को आपने चालू कर दिया, तो बल्ब आपने इसके अंदर रख दिया और फिर बल्ब चालू हो गया। अब इसके ऊपर आपने चित्र बना रखा है किसका, पूरा नक्शा बना रखा है आपने हमारे भूगोल का। तो अब क्या होगा कि जब ये लाइट चलेगी तो सारे दीवारों पे आपके नक्शे बनेंगे। अब हमें कैसे इसको कागज पे, एक कागज पे कैसे उतारें, तो करते क्या हैं ये लोग, तो एक कागज लेते हैं ऐसे और उसको बेलनकार का कर देते हैं, सिलेंडर कर देते हैं और इसके ऊपर बैठा देते हैं, ठीक है, इस प्रकार से, ठीक है। अब पूरा का पूरा जो दुनिया का नक्शा है वो इस कागज के ऊपर दर्शाएगा वो, ठीक है। और जब आप कागज खोलोगे तो आपको दुनिया का नक्शा उस पर मिलेगा। तो ये होता है तरीका जिसको कहते हैं हम मर्केटर परछाई, या फिर जो नक्शे, जिन नक्शों की हमें आदत है देखने की। तो अब अगला प्रश्न है कि इसमें समस्या क्या है। तो पहली समस्या तो ये है कि परछाई पूरा का पूरा सत्य नहीं बता सकती, कुछ ना कुछ विरूपण होना तो आवश्यक है। अब प्रश्न ये है कि जो मर्केटर परछाई है दुनिया के नक्शों का, उसमें खास समस्याएं क्या आती हैं। तो समस्या ये है कि जैसे अगर आप मध्य भूमि रेखा के पास के जो क्षेत्र हैं वो तो फिर भी ठीक ठाक दिख जाते हैं, पर जैसे हमारे अक्षांश ऊपर या नीचे को जाएं तो जो परछाई है वो बहुत ज्यादा फैल जाती है, लंबाई में चौड़ी हो जाती है। तो वो जो क्षेत्र हैं वो ज्यादा बड़े दिखते हैं और इतने बड़े वो असल में होते नहीं हैं। अब जैसे कि हम देखते हैं कि रूस, कनाडा ये बहुत बड़े दिखते हैं, पर असल में ये इतने बड़े नहीं हैं। इसी प्रकार से ग्रीनलैंड भी बहुत बड़ा दिखता है, जबकि ग्रीनलैंड इंडिया से छोटा है। आप स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को देख लो, जैसे नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन, ये भी बहुत बड़े दिखते हैं, इंडिया से बड़े दिखते हैं, पर ये दरअसल सिर्फ उत्तर प्रदेश के क्षेत्रफल के बराबर हैं। तो अब जैसे कि इस चित्र को देखिए, ये है पीटर्स प्रोजेक्शन या पीटर का परछाई। ये एक और मतलब प्रकार का दर्शाने का तरीका है दुनिया का नक्शे को। अब इसमें भी कुछ कमियां तो हैं, पर इसमें कम से कम ये है कि वो क्षेत्रफल आपको बिल्कुल बराबर दिखेंगे, जो असली में क्षेत्रफल हैं बड़े-बड़े देशों के। अब यहाँ पे आप देखिए अफ्रीका कितना बड़ा नजर आ रहा है, ठीक है। और वैसे जो नक्शे हमारे आमतौर के होते हैं, जो मर्केटर प्रोजेक्शन के होते हैं, उसमें अफ्रीका इतना बड़ा नजर नहीं आता। और साथ-साथ आप ये देखो, अब ग्रीनलैंड हो या कनाडा, स्कैंडिनेविया के जो देश हैं वो ज़्यादा छोटे नजर आते हैं।
बल्कि अगर हम मर्केटर प्रोजेक्शन में इंडिया को उत्तरी अक्षांश पे ले जाएँ, जैसे उत्तरी ध्रुव के पास, तो वो कुछ ऐसा दिखेगा। अब अचानक आपको लगेगा कि इंडिया तो दुनिया का सबसे बड़ा देश है, पर ऐसा हमको पता है कि ये नहीं है। तो ये समस्याएँ हैं हमारे नक्शों के साथ। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। अगर हम इस विषय में जो भू अनुपथ हैं, कक्षाओं के अनुपथ हैं, तो पहले आपको हमें हमारे नक्शों में जो कमियाँ हैं वो समझनी पड़ेंगी। तो ये तो हो गई एक बात। दूसरी बात क्या है? दूसरी बात यह है कि जैसे जैसे हम अक्षांश उत्तर या दक्षिण की ओर जाते हैं मध्य भूमि रेखा से दूर, तो हमारे देशांतरों के बीच में जो फासला है, जो दूरी है, वो बिल्कुल कम होती रहती है। तो ये आपको फिर नक्शों में नहीं दिखता। ऐसे लगता है कि सारे देशांतरों के बीच में जो भी अक्षांश है, दूरी एक ही है, पर ऐसा नहीं है। और ये आप आमतौर पे समझ भी सकते हो, क्योंकि अगर जैसे कि हम 90 डिग्री अक्षांश पे पहुँच गए तो वो हमें हमारे नक्शे पे एक लाइन नजर आती है, एक रेखा के रूप में नजर आती है, पर वो रेखा है नहीं, वो एक बिंदु है जिसको हम उत्तरी या दक्षिण ध्रुव कहते हैं। तो ये हो गई एक और बात। तीसरी बात यह है कि जो सीधी लकीरें हैं हमारे नक्शों पे, वो दरअसल सीधी होती नहीं है। अब दो स्थानों के बीच में अगर आपसे पूछा जाए सबसे नजदीक रास्ता क्या है, आप कहोगे सीधा लाइन, सीधी लकीर खींचो, वो सबसे नजदीक रास्ता है, ठीक है। पर जैसे कि अगर आपको टोक्यो से शंघाई का फ्लाइट लेना है, तो अगर उसका जो उड़ान है उसका पथ कुछ इस प्रकार से दिखेगा। अब आप कहोगे पर ये सीधे क्यों नहीं चलते? क्योंकि अगर आप इसी पथ को और उत्तरी ध्रुव की तरफ से देखोगे तो ये ज्यादा सीधा नजर आएगा। इसी प्रकार से जो हमारे अक्षांश हैं वो हमारे नक्शे पे सीधे नजर आते हैं, पर वो असली में सीधे होते नहीं है, क्योंकि वो दुनिया का परिक्रमा लगाते हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो सीधी लकीरें हमारे नक्शों में हैं वो असलियत में, वास्तविकता में सीधे नहीं होते कभी-कभी, और उल्टा भी है कि जो टेढ़ी लकीरें हमारे नक्शों पे हैं वो असलियत में सीधे पथ हो सकते हैं। तो ये सब चीज़ों को मायने में रख के ही हम इस विषय को शुरू करेंगे, भू अनुपथन, यानी कि कैसे हम अंतरिक्ष के कक्षाओं का अनुपथ अपने नक्शों पे उतारते हैं। तो फिर हम शुरू करते हैं एक सोच प्रयोग से। यहाँ पे दिख रहा है इंदौर और कलकत्ता। मान लो आप इंदौर में हो और आपको एक बॉल फेंकनी है कलकत्ता को। अब इससे पहले कि लोग बोलें कि ये असंभव है, याद रखें कि ये एक सोच प्रयोग है। मान के चलो आप में हजारों भीमों की शक्ति है। हवा का असर को भी मायने में लेने की ज़रूरत नहीं है, न वायु घर्षण को, और न ही आपके बॉल को कोई हवा की झोंक पथ से हटा देगा। अब इंदौर और कलकत्ता दोनों तकरीब एक ही अक्षांश में हैं, बाईस दशमलव सात उत्तर पर।
तो प्रश्न बहुत सरल है। अगर आपने इंदौर से बॉल कलकत्ता को फेंकनी हो तो किस दिशा में फेंकोगे? थोड़ा सोच लीजिए, दस सेकंड बाद फिर मिलेंगे। हाँ जी तो अगर आपने कहा कि एक ही अक्षांश पे हैं बाईस दशमलव सात, यानी कलकत्ता इंदौर के सीधे पूरब को है तो पूरब की दिशा फेंकना होगा। तो अफसोस, गलत जवाब। अब अपने स्टैंडर्ड नक्शे पे देखो, वर्ल्ड मैप पे, रूस में इन दो स्थानों को एक ही अक्षांश पे हैं तो कहोगे कि इन दोनों के बीच का सीधा पथ ये है, पर उत्तरी ध्रुव से देखने वाला आपके पथ को ऐसे देखेगा और कहेगा कि सीधा पथ तो ये है, पर ये सीधी रेखा आपके नक्शे पर टेढ़ी दिखेगी। इसी को आगे ले जाते हैं। मान लो आप उत्तरी ध्रुव के पास के अक्षांश पे हो, तो ये दो बिंदु हैं, एक आप हो और एक आपका दोस्त। अब आप और आपका दोस्त एक दूसरे को देख रहे हैं, मान लो 100 मीटर की दूरी पे, और बीच में है उत्तर ध्रुव। अब आप दोनों एक दूसरे के पूरब भी हो और पश्चिम भी, तो अगर आपने एक दूसरे को बॉल फेंकनी हो तो क्या आप पूरब की ओर फेंकोगे? क्या बॉल चमत्कार से ऐसे घूम के जाएगी हवा में? नहीं तो फेंकोगे तो आप सीधे अपने दोस्त को। पर अपने नक्शे पे, अपने वर्ल्ड मैप पे ये जो पूरब की ओर टेढ़ी रेखा है, ये अपने नक्शे पे सीधे दिखेगी। तो समझ में आ रहा है कि हमारे आम नक्शों में कितने प्रॉब्लम हैं। तो फिर अब सीधी फेंकी हुई बॉल का पथ अपने नक्शे पे कैसे दिखेगा? तो आप मान लो ग्रीनलैंड के ऊपर हो और आपके दोस्त हैं साइबेरिया के ऊपर, तो अपने नक्शे पे जो वास्तविक में सीधा थ्रो है उसका पथ कुछ ऐसे दिखेगा, और पूरब या पश्चिम फेंकोगे तो बॉल दक्षिण की ओर ही जाएगी। तो इस उदाहरण से तार्किक अनुमान ये निकलता है कि बॉल को पूरब की जगह उसे कुछ उत्तरी पूरब की दिशा में फेंकना होगा, अगर हमें इंदौर से कलकत्ता को बॉल फेंकना हो। अगर हमने इंदौर से बॉल सीधे पूरब अक्षांश पे कलकत्ता की तरफ फेंका तो बॉल कलकत्ता से कुछ दक्षिण को गिरेगा, बंगाल की खाड़ी में।
अब मान लो हमने बॉल को इतने ज़ोर से फेंका कि वो पृथ्वी की पूरी वृत्त परिक्रमा लगा के वापस इंदौर आ गिरे। तो देखते हैं कि उस बॉल का भू अनुपथ कैसे दिखेगा। तो यहाँ पे कुछ चीज समझते हैं। पहली बात तो बॉल का पथ को एक ग्रेट सर्कल होना पड़ेगा। ग्रेट सर्कल मतलब जो वृत्ताकार, जो पृथ्वी के अधिकतम परिधि की हो। तो ग्रेट सर्कल होते हैं सारे देशांतर रेखाएँ, क्योंकि ये धरती के पूरे परिधि चक्कर मारते हैं और अक्षांश में सिर्फ एक ही ग्रेट सर्कल है, वो है मध्य भूमि रेखा। बाकी सारे अक्षांशों की परिधि छोटी रहेगी। तो इंदौर से गुजरने वाला ये ग्रेट सर्कल ऐसा होगा कि उसका सबसे ऊँचा बिंदु इंदौर होगा और सबसे दक्षिण बिंदु इंदौर के ठीक भूमि पे पल्ली तरफ। तो इंदौर का स्थान है 23 डिग्री उत्तर और 76 डिग्री पूरब। उसके पल्ली तरफ होगा 23 डिग्री दक्षिण और दो सौ छप्पन डिग्री पूरब। यहाँ पे प्रशांत सागर के दक्षिण अमेरिका के पास। मतलब यह है कि अगर आपने बॉल फेंका इंदौर से पूरब को, वो बॉल एक ग्रेट सर्कल पे चलेगी, जिसका सबसे उत्तर स्थान इंदौर होगा और सबसे दक्षिण ये जगह। तो ये हमारे द्विआयामी क्लासरूम वाले नक्शे पे कैसे दिखेगा। नोट करें कि अपने यात्रा के पहले भाग में बॉल दक्षिण को जाएगी और दूसरे भाग में उत्तर को। तो भला ही वास्तविकता में बॉल सीधी पथ पे जा रही है, पर नक्शे में ये कुछ ऐसे दिखेगा जैसे कि ये साइन वेव का फ़ंक्शन है। तो अब बॉल की जगह मान लो एक उपग्रह हो तो उसका भू अनुपथ भी ऐसा ही दिखेगा। जैसे कि एक बहुत प्रसिद्ध भू अनुपथ है अमेरिका के केप कनावरल से प्रक्षेपित रॉकेटों का, जो इस प्रकार से अफ्रीका के ऊपर दक्षिण को जाते हैं और फिर ऑस्ट्रेलिया के ऊपर फिर से उत्तर को जाते हैं। इसीलिए ऑस्ट्रेलिया में इनके लिए कई ट्रैकिंग स्टेशंस लगाए हुए हैं। और यही कारण है कि कई मिशन जो होते हैं जिनमें उपग्रहों को वापस धरती पे उतारना होता है, उनका री एंट्री कराना होता है, उनका पुनः प्रवेश कराना होता है, तो वो सब यहाँ प्रशांत सागर में करते हैं, क्योंकि यह इनके पथ पे भी पड़ता है और इधर पास में हवाई है जहाँ अमेरिका का नेवी का बेस है।
तो चलो हम इस केप कनावरल वाले अनुपथन को थोड़ा देखते हैं। याद रहे, ये एक वृत्त आकार कक्षा का पथ है जिसका प्रक्षेपण अमेरिका के फ्लोरिडा के केप कनावरल से होता है पूरब की दिशा में। तो जैसे साफ दिखता है नक्शे पे इस पथ का अधिकतम उत्तरी अक्षांश केप कनावरल पे ही होगा, 28.5 डिग्री उत्तर पे। इसी तरह इसका सबसे दक्षिण अक्षांश होगा 28.5 डिग्री दक्षिण पे। अब ये जो अधिकतम और न्यूनतम अक्षांश हैं 28.5, यही इस कक्षा का झुकाव एंगल होगा, यानी कि ये पथ मध्य भूमि रेखा को इसी एंगल पे काटेगा 28.5 डिग्री पे। अब इस पथ में कुछ खास बिंदु देखते हैं। जहां पे पथ मध्य भूमि रेखा को उत्तर जाते वक्त काटता है उसे आरोही बिंदु कहते हैं, इंग्लिश में असेंडिंग नोड। जब ये सबसे उत्तर बिंदु पे पहुंचता है तो वहां से दक्षिणयान प्रारंभ होगा। जहां पे ये मध्य भूमि रेखा को दक्षिण जाते वक्त काटता है उसे अवरोही बिंदु कहते हैं या डिसेंडिंग नोड। और जब वो अपने सबसे दक्षिण स्थान पे आए तो वहां से उत्तरयान चालू होता है। गौर करें कि यह चार बिंदु कुछ-कुछ सूर्य के भी साल में चार महत्वपूर्ण स्थान जैसे हैं। आरोही और अवरोही बिंदु हो गए वसंत और शरद विषुव, और दक्षिणयान और उत्तरयान शीत और ग्रीष्म अयनांत जैसे। अब इस पथ के कुछ और खासियत देखते हैं। जो रूप ये एक गोलार्ध में लेता है, अगर उसे हम बीच से यूं काटें तो दोनों भाग एक दूसरे के बराबर हैं, एक दूसरे के शीशे की परछाई हैं। ये यहाँ पे उत्तर और दक्षिण गोलार्ध में पाओगे। इस गुण को कहते हैं लाइन सममिति और इंग्लिश में लाइन सिमेट्री। सिमेट्री शब्द सममिति से ही है। एक और खासियत है कि अगर हमने इस पथ को बीच से मध्य भूमि रेखा पे यूं घुमाया पूरा 180 डिग्री, तो हमें फिर वही पथ दोबारा मिल जाएगा जो हमारा प्रारंभिक पथ था। इस गुण को कहते हैं हिंज सममिति। सिर्फ और सिर्फ वृत्ताकार कक्षाओं के अनुपथ दोनों लाइन सममिति और हिंज सममिति प्रदर्शित करते हैं। यानी कि अगर अनुपथ में एक सममिति ना हो या दोनों ना हो तो वो कक्षा वृत्ताकार नहीं हो सकता, वो किसी प्रकार का अंडाकार कक्षा होगा। जैसे कि इस चित्र में बाएं वाले अनुपथ में लाइन सममिति है पर हिंज नहीं, और दाएं वाले में हिंज है पर लाइन नहीं। ये दोनों अनुपथ अंडाकार या दीर्घवृत्त आकार कक्षा के हैं।
तो अभी तक हमने देखा वृत्ताकार कक्षाओं के भू अनुपथ। इनके अनुपथ में सबसे उत्तरी और दक्षिणी अक्षांश ही कक्षा का झुकाव एंगल बतलाता है। मतलब है मध्य भूमि कक्षा का अनुपथ मध्य भूमि पे एक सीधी रेखा की तरह दिखेगी। 28 डिग्री झुकाव का वृत्ताकार कक्षा का अनुपथ अक्षांश 28 डिग्री के भीतर चलेगा और ऐसे ही 50 डिग्री झुकाव वृत्ताकार कक्षा का अनुपथ अक्षांश 50 डिग्री उत्तर और 50 डिग्री दक्षिण के बीच एक लहर की तरह दिखेगा। अब आपसे एक प्रश्न है, वृत्ताकार ध्रुवीय कक्षा यानी 90 डिग्री झुकाव, उसका पृथ्वी नक्शा पे अनुपथ कैसे दिखेगा? थोड़ा सोच लीजिए, हम मिलते हैं 10 सेकंड बाद। तो ध्रुवीय कक्षा का भू अनुपथ कुछ इस प्रकार से दिखेगा। पहली बात है कि ध्रुवीय कक्षा का झुकाव 90 डिग्री है, तो अनुपथ पर 90 डिग्री अक्षांश पे सबसे ऊंचा और सबसे नीचा स्थान आएगा। यहाँ पे उपग्रह पहले उत्तर की ओर जा रहा है, फिर मुड़ के वो पूरब की ओर जाते दिख रहा है और फिर 180 डिग्री देशांतर पार करके वो फिर से दक्षिण की ओर जा रहा है। पर ये कैसी अजीब चाल दिख रही है यहाँ। क्या उपग्रह वाकई पूरब की ओर जा रहा है? ध्रुवीय कक्षा का तो मतलब ही यह है कि उपग्रह पूरब पश्चिम जाता ही नहीं है, वो सिर्फ उत्तर और दक्षिण की दिशा में चलता है। तो फिर ऐसे क्यों दिख रहा है कि ये पूरब की ओर जा रहा है? तो फिर से ये होता है हमारे द्विआयामी नक्शों की कमी में, जो त्रिआयामी भूगोल को दर्शाने का प्रयत्न करते हैं। 90 डिग्री का अक्षांश असल में हमारे नक्शों में कोई मतलब नहीं रखते, क्योंकि वास्तविक में ये अक्षांश रेखा है ही नहीं, ये सिर्फ एक बिंदु है जिनको हम उत्तर और दक्षिण ध्रुव बिंदु कहलाते हैं। मतलब यह हुआ कि इस अक्षांश पे आप किसी भी देशांतर से उत्तर जाते घुस सकते हो और किसी भी मनपसंद देशांतर से दक्षिण की ओर निकल सकते हो, सिर्फ एक कदम रख के। तो यहाँ पे हमारा उपग्रह बिल्कुल नहीं मुड़ रहा है, सीधे जा रहा है प्रशांत सागर के ऊपर से उत्तरी ध्रुव की ओर और निकल रहा है नॉर्वे के ऊपर से। फिर यही सिलसिला दक्षिण ध्रुव पे एंटार्क्टिका के ऊपर भी होगा। तो यह उदाहरण था समझाने के लिए कि उपग्रहों के भू अनुपथ काफ़ी अजीब दिखते हैं, जिनका अनुमान लगाना उतना सरल नहीं होता। इसका कारण है कि हमारे नक्शों में काफ़ी कमियां हैं।
वैसे कायदे से अधिकतर नक्शों पे 90 डिग्री अक्षांश नहीं दिखाया जाता। शायद नक्शे बनाने वाले भी सोचते हैं कि उल्लू बनाने का भी हद होना चाहिए। पर अभी भी भू अनुपथ निर्माण में हमने एक बहुत महत्वपूर्ण चल को मायने में नहीं लिया। जैसे हमने देखा कि कक्षाओं के वाहन अपने पथ को दोहराते हैं, पर इसका मतलब क्या भू अनुपथ भी दोहराएगा? नहीं। क्यों नहीं? क्योंकि धरती घूम रही है। तो जैसे पहले की उदाहरण में इंदौर से प्रक्षेपित रॉकेट दोबारा इंदौर के ऊपर से नहीं गुजरेगा, क्योंकि उस समय में धरती कुछ पूरब की ओर निकल गई होगी, तो रॉकेट इंदौर से कुछ पश्चिम के ऊपर से गुजरेगा अपने सबसे ऊंचे स्थान पे। अगर धरती स्थायी होती तो बेशक वाहन उसी अक्षांश पे हर परिक्रमा बाद इंदौर के ऊपर से ही गुजरता, पर ऐसा नहीं है। तो मान लो इंदौर से चालू उपग्रह अपनी एक परिक्रमा बाद मिस्र के काहिरा के ऊपर आता है। काहिरा है 31 डिग्री पूरब देशांतर पे और इंदौर है 76 डिग्री पूरब पे। तो प्रश्न है कि उपग्रह की परिक्रमा काल बताएं, और बोनस प्रश्न है कि उपग्रह कक्षा का अर्ध दीर्घाक्ष भी बताएं। तो परिक्रमा काल निकालने के लिए हमें देखना होगा कि उपग्रह के एक परिक्रमा दौरान धरती कितनी घूम गई और उतना घूमने में उसे कितना समय लगा। इंदौर और काहिरा के देशांतर में 45 डिग्री का फर्क है। पृथ्वी यानी 45 डिग्री घूम गई। अब 360 डिग्री घूमने में पृथ्वी को लगते हैं 23 घंटे 56 मिनट, पर यहाँ 24 घंटे ले लेते हैं। तो 15 डिग्री देशांतर घूमने में एक घंटा होता है और 45 डिग्री घूमने में तीन घंटे लगते हैं। तो परिक्रमा काल हो गई तीन घंटे। अर्ध दीर्घाक्ष हम निकाल सकते हैं इस फॉर्मूला से जो पहले बताया गया था, और यह निकलता है दस हज़ार पाँच सौ चौंसठ किलोमीटर। अब यहाँ पे अर्ध दीर्घाक्ष अर्ध व्यास या रेडियस के बराबर है क्योंकि ये वृत्त कक्षा है। तो वृत्त कक्षा के लिए हम उपग्रह की ऊंचाई भी निकाल सकते हैं भूमि का अर्ध व्यास घटा के। तो दस हज़ार पाँच सौ चौंसठ में से हम घटाएंगे छः हज़ार तीन सौ अठहत्तर, तो हमें मिलेगा चार हज़ार एक सौ छियासी किलोमीटर, जो इस उपग्रह की ऊंचाई होगी।
अब यहाँ पे एक चीज गौर करें, यहाँ दिख रहे हैं अलग-अलग भू अनुपथ। आमतौर पे हम छोटी तरंग को छोटी परिक्रमा काल से संबंधित करते हैं, पर यहाँ हिसाब बिल्कुल उल्टा है। जितनी छोटी तरंग है उतनी ही ज्यादा उस कक्षा का परिक्रमा काल, क्योंकि छोटी तरंग का मतलब है कि कक्षा के एक परिक्रमा पर धरती उतनी ही आगे निकल गई है, यानी समय अधिक लिया है। अब इस अनुपथ को देखें, यहाँ पृथ्वी के ऊपर दो तरंग हैं, तो बताइए इस उपग्रह का परिक्रमा काल क्या है। तो जाहिर है कि उपग्रह की एक परिक्रमा होने में पृथ्वी आधी घूम जाती है। पृथ्वी को एक चक्कर मारने में कितना टाइम लगता है? 24 घंटे नहीं, 23 घंटे 56 मिनट 4 सेकंड। तो इस उपग्रह की परिक्रमा काल हो गई 23 घंटे 56 मिनट बटे दो, यानी 11 घंटे अट्ठावन मिनट। और अगर यह कक्षा वृत्ताकार की हो तो अपना फॉर्मूला लगा के इसकी ऊंचाई निकलती है करीब 20,200 किलोमीटर। तो यही है आपके जीपीएस सैटेलाइट्स की कक्षा। जीपीएस सैटेलाइट्स का मंडल वृत्ताकार में 20,200 किलोमीटर की ऊंचाई पे 55 डिग्री झुकाव पे चलते हैं। ऐसे छह पथ होते हैं और हर एक पथ में चार से पांच उपग्रह हैं। अब बताइए कि अगर कक्षा सब एक ही आकार के, एक ही झुकाव के, तो छह अलग पथ कैसे हो सकते हैं? तो ये हमने पिछले पार्ट में देखा था, क्योंकि उनके आरोही बिंदु का विषुवंश अलग-अलग हैं। पहले कक्षीय पथ का आरोही बिंदु का विषुवंश है शून्य, यानी जब ये कक्षा मध्य भूमि रेखा को काटता है तो यह उत्तर भाद्रपदा नक्षत्र के नीचे होगा। फिर बाकी पथों के 60 डिग्री के बाद अंतर में आरोही बिंदु होते हैं। तो पहले का आरोही बिंदु शून्य उत्तर भाद्रपदा में है, दूसरे का 60 डिग्री रोहिणी नक्षत्र में पड़ता है, तीसरे का 120 डिग्री पुष्य नक्षत्र में, और ऐसे ही चौथे का हस्त में आएगा, पांचवे का अनुराधा में, और छठे का आएगा श्रवण नक्षत्र में। अब इस भू अनुपथ को देखो, इसका परिक्रमा काल क्या होगा? तो यहाँ पे हम 10 तरंग गिन सकते हैं, यानी कि एक तरंग की चाल में, मतलब उपग्रह की एक परिक्रमा में पृथ्वी का नौ दसवां भाग घूम जाता है।
एक नक्षत्र दिन होता है तेईस घंटे छप्पन मिनट का, यानी तेईस दशमलव नौ तीन घंटे का। तो इस उपग्रह की परिक्रमा काल हो गई तेईस दशमलव नौ तीन गुनी शून्य दशमलव नौ, यानी कि इक्कीस दशमलव पाँच चार घंटे का। तो अब इसी बात को थोड़ा आगे ले जाते हैं और अब हम आते हैं एक बहुत भारी प्रश्न पे। अगर हमारे उपग्रह की परिक्रमा काल एक नक्षत्र दिन की हो गई, यानी पूरे तेईस घंटे छप्पन मिनट चार दशमलव एक सेकंड की, यानी कि अगर हमारा उपग्रह जितने समय में एक परिक्रमा लगाता है उतने ही समय में धरती एक बार घूम लेती है, तो अब इनका भू अनुपथ कैसे दिखेगा?
तो इस पाठ को हम यहीं समाप्त करते हैं। इसमें हमारा सिर्फ परिचय हुआ है भू अनुपथन से, और इसमें हमने देखा है सिर्फ वृत्ताकार के कक्षाओं का भू अनुपथन। इसमें हमने अलग-अलग झुकावों का भी वृत्ताकार के कक्षाओं का अनुपथन देखा, और खासकर हमने ये देखा कि नक्शा विधि उतनी सरल नहीं है कि कैसे एक वृत्ताकार का कक्षा का अनुपथ निकलता है एक लहर के रूप में। और दिलचस्प बात यह है कि जैसे-जैसे हम उस कक्षा की परिक्रमा काल बढ़ाएं, हमारे तरंग का जो अनुपथ निकलता है वो और छोटा हो जाता है। अब अगला प्रश्न जिसके साथ हमने आपको छोड़ा है वो है कि अगर परिक्रमा काल बिल्कुल पृथ्वी के घूर्ण काल के बराबर हो जाए, यानी कि 24 घंटे नहीं 23 घंटे छप्पन मिनट चार दशमलव एक सेकंड का, तो फिर उनका अनुपथ कैसे दिखता है? तो ये कक्षाएं एक बहुत ही महत्वपूर्ण श्रेणी के कक्षाएं हैं जिनको हम कहते हैं भू समकालिक या भू तुल्यकाली। इनको हम देखेंगे अगले पाठ में। नमस्ते।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और आपने कुछ सीखा, कृपया लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करें। धन्यवाद। फिर मिलेंगे।